आज हम बात करने वाले हैं कि कॉमर्स स्टूडेंट क्लास 12th के बाद कौन कौन से कोर्सेज़ करे। कोर्सेज़ चूज करने से पहले मैं एक बात क्लियर कर दूं आप सभी को कि आप ऐसा ना करें कि कोई फ्रेंड अगर कोई कोर्स कर रहा है तो आप भी वही कोर्स कर लें, क्योंकि दोनों ही कोर्स कर सकते हैं। आप डिग्री बेसिस पे कोर्स कर सकते हैं या प्रोफेशनल कोर्स कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आप इसी पर्टिकुलर फील्ड में जाना चाहते हैं तो आप प्रोफेशनल कोर्स भी कर सकते हैं। आप इस बेसिस पे डिसाइड ना करें कि मेरे फ्रेंड्स इसमें जा रहे हैं या फिर ये स्टूडेंट इसमें जा रहे हैं, तो इस तरीके से डिसाइड ना करें, आप खुद से डिसाइड करें। अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है तो एक बार पहले स्टडी कर लें कि आपके पास कौन कौन से कोर्सेज़ हैं और किस में आपका इंटरेस्ट है, और जिस में आपका इंटरेस्ट है आप उसको चूज करें। तो सबसे पहले डिग्री कोर्सेज़ की बात करते हैं। तो सबसे पहले बात होगी बीकॉम की। बीकॉम 3 इयर्स का कोर्स है और आपके पास चॉइस होती है कि बीकॉम आपको मैथ्स से करनी है या फिर नहीं करनी है। दोनों ही ऑप्शन आपके पास हैं, आप मैथ्स ले भी सकते हैं और नहीं भी ले सकते हैं। इसके बाद आप एमकॉम भी कर सकते हैं। और अगर जॉब की बात करें तो आप अकाउंटेंट बन सकते हैं, टैक्स कंसल्टेंट बन सकते हैं, बैंकिंग में भी जा सकते हैं और आप इंश्योरेंस कंसल्टेंट भी बन सकते हैं। नेक्स्ट है कि आप बीबीए कर सकते हैं, बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन। ये भी 3 इयर्स का कोर्स है, लेकिन मैं इसमें ये बोलूँगा कि आप इसके बाद एमबीए ज़रूर करें। और इसके बाद अगर जॉब की बात करें तो आप फाइनेंस मैनेजर बन सकते हैं, ह्यूमन रिसर्च मैनेजर बन सकते हैं, बिजनेस कंसल्टेंट बन सकते हैं, बाकी मार्केटिंग में भी आप अच्छा रोल प्ले कर सकते हैं। नेक्स्ट है कि आप बीएमएस कर सकते हैं, बैचलर ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज़। और मैंने देखा है कई बार लोग बीबीए, बीकॉम इन सब की बात कर लेते हैं, लेकिन बीएमएस की बात नहीं करते हैं। तो मैं थोड़ा डिटेल करना चाहूँगा कि इसमें क्या होता है। इस कोर्स में बेसिकली आपको ये नॉलेज दी जाती है कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन कैसे काम करती है, कैसे मैनेज्ड रहती है, कैसे वो इंटरेक्ट करती है लोकल लेवल पे या फिर नेशनल लेवल पे या फिर इंटरनेशनल लेवल पे भी हो सकती है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस कोर्स में दी जाती है और ये एक अच्छा कोर्स है, मैं सजेस्ट भी करूँगा आप ये कोर्स कर सकते हैं। और अगर करियर ऑप्शन की बात करें तो आप बिजनेस मैनेजमेंट में जा सकते हैं, फाइनेंस में जा सकते हैं, फाइनेंस कंसल्टिंग में जा सकते हैं, बिजनेस एनालिसिस में जा सकते हैं और आप स्ट्रेटजिक मैनेजमेंट एंड प्लानिंग में भी जा सकते हैं। अब बात करते हैं प्रोफेशनल कोर्सेज़ की, और जिसमें पहला सीए है यानी चार्टेड अकाउंटेंट, और ये 4 to 5 years का कोर्स है और इसमें आपको 4 एग्जाम पैटर्न से भी गुजरना पड़ेगा। जैसे पहला है सीपीटी, दूसरा है आईपीसी, फिर है इंटर्नशिप और फाइनल एग्जाम। और जॉब की बात करें तो आप टैक्सेशन मैनेजर बन सकते हैं, फाइनेंस कंट्रोलर एंड एडवाइज़र बन सकते हैं, ऑडिटर बन सकते हैं, अकाउंट मैनेजर बन सकते हैं और आप खुद का भी काम शुरू कर सकते हैं। नेक्स्ट है कि आप सीएस कर सकते हैं और ये भी 3 to 4 years का कोर्स है। इसमें भी एग्जाम पैटर्न सीए की तरह है, जैसे फाउंडेशन प्रोग्राम होता है, फिर एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम होता है, प्रोफेशनल प्रोग्राम होता है और उसके बाद इंटर्नशिप होती है। और अगर जॉब की बात करें तो आप बड़ी से बड़ी कॉर्पोरेट ऑर्गेनाइजेशन में जा सकते हैं, एमएनसी में काम कर सकते हैं, बीपीओ में काम कर सकते हैं, केपीओज में काम कर सकते हैं, स्टॉक एक्सचेंज में काम कर सकते हैं और गवर्नमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में भी काम कर सकते हैं।
और भी प्रोफेशनल कोर्सेज हैं जो आप कर सकते हैं, लेकिन वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा, जिसमें आर्ट्स स्टूडेंट क्या क्या कर सकते हैं, उसमें आप चेक कर लेना, उसमें आपको फुल डिटेल मिल जाएगी उन सब की। तो मैं कोर्सेज़ का नाम बता देता हूँ, जैसे आप जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन कर सकते हैं, एनिमेशन फील्ड में जा सकते हैं, ग्राफिक डिज़ाइन कर सकते हैं, फॉरेन लैंग्वेज का कोर्स कर सकते हैं, डिजिटल मार्केटिंग का कर सकते हैं, होटल मैनेजमेंट में जा सकते हैं, फैशन डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। तो इन सब की डिटेल आप नेक्स्ट वीडियो में चेक कर लेना। और अगर मुझसे कोई कोर्स छूट गया तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और आप इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें, क्योंकि आप लाइक करते हैं तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है कि ऐसे वीडियोस और बनाने चाहिए। आप सभी सफल हों अपनी अपनी लाइफ में, यही मेरी कामना है। धन्यवाद।